Welcome to our channel. तो कैसे हो आप सब? और आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Patanjali Kesh Kanti Reetha का। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखें, वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, ये जो प्रोडक्ट जो है इसे patanjali कंपनी के द्वारा बनाया गया है। साथ ही ये जो प्रोडक्ट है ये केश कांति रीठा है। रीठा अपने बालों को सॉफ्ट करने में, क्लीन करने में और बेसिकली ब्लैक बनाए रखने में मदद करता है। पुराने ज़माने में हमारी जो परनानी दादी नानी जो हुआ करती थी वो अपने बालों में रीठा के थ्रू ही अपने बाल को क्लीन करती थी, जिससे कि उनके बाल बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लीन भी हो जाते थे और काले लंबे समय तक रहते थे और बिल्कुल सॉफ्ट सिल्की होते थे। उनकी डाइट में भी अच्छा खाना होता था, पोषक तत्व होते थे, जिससे कि उनके बाल काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करते थे। आजकल की पुअर लाइफस्टाइल के चलते लोगों के बाल बहुत ही कम एज में झड़ते भी हैं, टूटते भी हैं, ब्रेकन आउट होते हैं, स्प्लिटनेस हो जाते हैं। तो उसी को बालों को अपनी केयर करने के लिए, बालों में जान बनाए रखने के लिए आप इस शैम्पू का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। साथ ही आपके बालों को क्लीन करता है एंड आपके बालों को ब्लैक बनाए रखने में मदद करता है, क्योंकि प्रीमैच्योर ग्रे हेयर आजकल बहुत लोगों में देखने को मिलता है। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर बात करें तो इसकी जो नेट क्वांटिटी है वो है 180 मिलीलीटर, जैसा कि आप सभी देख सकते हो। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो प्रोडक्ट जो है ये patanjali के द्वारा बनाया जाता है। तो patanjali की जितनी भी प्रोडक्ट जो है वो स्वामी रामदेव के द्वारा बनाई जाती है, उनके कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। तो ये जो प्रोडक्ट जो है ये 110% हर्बल प्रोडक्ट है। तो अगर आपको ट्रस्ट है हर्बल प्रोडक्ट के बारे में, अपने मदर अर्थ पे ट्रस्ट है, तो आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हो। इस प्रोडक्ट के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बताऊं तो ये देख सकते हो, इसकी जो एमआरपी है काफ़ी अफोर्डेबल है। ये आपको 120 रुपीज़ में अवेलेबल हो जाएगी। साथ ही आपको ऊपर में यहाँ पे टॉप में मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट प्रोडक्ट की देखने को मिल जाती है। इस प्रोडक्ट के अगर इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर एक्वा, सोडियम लॉरेट सल्फेट, ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करी गई है, जो कि आपके बालों को ड्राई और रफ हेयर को सॉफ्ट और सिल्की हेयर बनाने में मदद करता है। साथ ही आपके हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है और बालों को थिक और ब्लैक रखने में हेल्प करता है। इस प्रोडक्ट के बाद बाद में बात करें कि आपको अपने इसको बालों में किस तरीके से अप्लाई करना है, तो अपने बालों को सबसे पहले अच्छे तरीके से गीला कर लेना है और उसके बाद 2 से 5 मिलीलीटर आपको अपने बालों में 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे तरीके से मसाज करना है और पानी से धो लेना है। कभी भी आप अपने बालों को वॉश कर रहे होते हो दोस्तों, तो कभी भी गर्म पानी से वॉश नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है, अपने बालों के जो भी नमी होती है ना वो निकल जाती है, जिससे कि हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा होने लगता है। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर बात करें तो ये 100% वेजिटेरियन है। इसकी जो नेट वॉल्यूम है वो है 180 मिलीलीटर। साथ ही इसकी जो एक्सपायरी है ये 24 महीने में प्रोडक्ट जो है वो एक्सपायर हो जाता है। तो आपको मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे टॉप ऑफ द बॉक्स देखने को मिल जाएगा और इसकी एक्सपायरी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी।
इस प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो आपको इसको कहीं कूल एंड ड्राई प्लेस पर रखना होता है। एंड बिलीव मी गाइस, मैं इस शैम्पू को जब मैं स्कूल डेज़ में थी तब से यूज़ कर रही हूँ। मतलब मेरे को मान के चलो कि मेरे को इस प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए दस साल कम से कम हो चुके हैं। And I am just love with this product. तो आपको कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको आज की जो वीडियो है पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। कमेंट करके बताओ कि प्रोडक्ट आपको कैसा लगा। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।